तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे इस YouTube channel online guide 247 पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूं। दोस्तों अगर आप झारखंड से हैं और आपने राशन कार्ड में कुछ भी काम करवाया है, मान लिया राशन कार्ड में नाम चढ़ाना, राशन कार्ड में नाम काटना, राशन कार्ड में नाम संशोधन, मोबाइल नंबर ऐड के लिए या फिर डीलर चेंज के लिए, या फिर अगर आपने नया राशन कार्ड के लिए आवेदन किया है तो फिर आपको कुछ इस तरीके का रसीद ज़रूर मिला होगा। अब दोस्तों इस रसीद से आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं कि आपका काम कितना दूर में है, हुआ है या फिर नहीं, या फिर किसके पास पेंडिंग है, सारा चीज़ें आप इस रसीद से चेक कर पाएंगे। इस वीडियो में मैं आपको यही चीज़ बताने वाला हूं कि आप इस रसीद से किस तरीके से चेक करेंगे कि आपका स्टेटस क्या है, काम हुआ है नहीं हुआ है, जो भी हो। ये दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये मैंने दिया था नाम चेंज करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, नाम में कुछ स्पेलिंग मिस्टेक्स था, ऑनलाइन करने के बाद मैंने ये दिया था और मुझे कुछ इस प्रकार से रसीद प्राप्त हुआ है। और यहाँ पर दोस्तों आपको मिलेगा एक्नॉलेजमेंट नंबर, नीचे में नाम, मोबाइल नंबर सारा कुछ रहेगा। ऊपर में आपको देखने को मिलेगा आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से आपको एक्नॉलेजमेंट नंबर दिया जाएगा। इसी नंबर से दोस्तों आप चेक कर सकते हैं कि किस तरीके से आपका काम जो है कहाँ तक हुआ है या फिर नहीं हुआ है। तो चलिए दोस्तों इसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली आपको अपने गूगल क्रोम पर चले आना है। काफ़ी लोग चेक पहले करते थे लेकिन कुछ कुछ साइट किसी का प्रॉब्लम हो रहा था। मैं आपको कुछ अलग तरीके से बताऊंगा, वहाँ पर आपका साइट में कुछ भी इशू नहीं होने वाला है। यहाँ पर आपको सर्च कर देना होगा दोस्तों J S F S S, J S F S S type करके आपको सर्च कर देना है। इसमें सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से खुल के आएगा। अब आपको जो है यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहला आपको जो वेबसाइट देखने को मिलता है राशन कार्ड मैनेजमेंट सिस्टम का, सिंपली आपको इसी पर क्लिक करना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम क्लिक कर लेते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ कई तरह के ऑप्शन मिलते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा चेक एप्लीकेशन स्टेटस, आवेदन की स्थिति जांचें। यहाँ से आप अपनी स्थिति को चेक कर सकते हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको राशन कार्ड नंबर डालने के लिए कहा जा रहा है या फिर यहाँ पर आप एक्नॉलेजमेंट नंबर को डाल सकते हैं। आपके रसीद में जो एक्नॉलेजमेंट नंबर है यहाँ पर मैंने आपको बताया, आपको इसी नंबर को वहाँ पर डालना है। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पर एक्नॉलेजमेंट नंबर को फटाफट डाल देते हैं। उसके बाद हम आपको आगे का प्रोसेस दिखाते हैं। पैंतीस पैंतालीस एक सौ एक सौ चौदह और यहाँ पर जो हमारा है तीन सौ सत्ताईस, तीन सौ सत्ताईस, इस प्रकार से आपने यहाँ पर डाल देना है एक्नॉलेजमेंट नंबर और इस कैप्चा को यहाँ पर हम भर देंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर कैप्चा को हम भर लेते हैं। कैप्चा को भरने के बाद नीचे आपको एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक कीजिएगा, आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। आपको लग रहा होगा कहाँ कुछ आया कुछ नहीं आया। यहाँ पर आपको जो है नीचे चले आना है। नीचे आपको दोस्तों ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो आपका नाम है, राशन कार्ड नंबर है, आपने क्या काम के लिए दिया था वो देखने को मिलेगा। और नीचे में यहाँ पर आप लोग दोस्तों देख सकते हैं स्टेटस में क्या दिखा रहा है मेरा, पेंडिंग डीएसओ, यानी कि बीएसओ के द्वारा हो गया है। इसका दो ही स्टेज होता है। सबसे पहला आपका बीएसओ पेंडिंग होता है, पहले बीएसओ में क्लियर होगा तब जाके आपका डिस्ट्रिक्ट यानी में जाए यानी यानी कि डीएसओ में चला जाता है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर डीएसओ अप्रूव हो जाएगा तो यहाँ पर हमारा सक्सेसफुली अप्रूव दिखाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप अपना चेक कर सकते हैं एक्नॉलेजमेंट नंबर से कि आपका राशन कार्ड का काम कितना दूर हुआ है या फिर नहीं हुआ है। अगर आपका यहाँ पर पेंडिंग एट बीएसओ बता रहा है, इसका मतलब आपका काम अभी कुछ भी नहीं हुआ है, ब्लॉक से भी पास नहीं हुआ है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इसी तरह की इंफॉर्मेशन वीडियोज़ अगर आपको आने वाले दिनों में चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रहिए ताकि हम आने वाले वीडियोज़ आपके लिए इस तरह से ला सकें और आपको उसका हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके।